ज़्यादातर सिविल इंजीनियर्स को इर्रेगुलर स्ट्रक्चर्स का जो bar bending schedule होता है उसको बनाने में काफ़ी दिक्कत आती है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित और आप सभी का स्वागत है solitude education के यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी के साथ में डिस्कस करूंगा कि अगर आपके पास में कोई इर्रेगुलर स्ट्रक्चर है, कोई फाउंडेशन है या कोई स्ट्रक्चर्स है जिसका bar bending schedule आपको बनाना है तो वो कैसे आप बना सकते हो। देखो क्या होता है कि जब कोई सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स होती है तो उसका bbs आप बड़े आसानी से बना लेते हो, लेकिन अगर कोई ऐसी स्ट्रक्चर आ जाती है कि जिसका जो इर्रेगुलर है उसमें आपको bbs बनाने में काफ़ी दिक्कत आती है। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद में आपकी ये प्रॉब्लम जो है बिल्कुल दूर हो जाएगी। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर और आज का जो टॉपिक है उसको स्टार्ट करते हैं। अभी मैंने यहाँ पे ना कुछ तीन स्ट्रक्चर्स यहाँ पे बनाई है। फर्स्ट अगर आप देखोगे तो एक सर्कल बनाया है, सेकंड यहाँ पे जो है आपका ये एक स्ट्रक्चर है, ट्रेपेजोइडल शेप की आपकी स्ट्रक्चर्स है, दूसरा यहाँ पे एक ट्रायंगल है। तो कई बार ऐसे होता है कि हम कोई ऐसी स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जिसमें इस तरह की शेप हमें देखने के लिए मिल जाती है। अगर मान लीजिए कोई मेरी ऐसी शेप है, मैं यहाँ पे कोई रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेता हूँ, जैसे इस तरह की शेप है, तो इस तरह की शेप का जो bbs होता है वो बड़ा ही आसान होता है। आपके पास में लेंथ है, उसके बाद आप जो है कवर ब्लॉक माइनस करोगे, स्पेसिंग से डिवाइड करोगे, आप बड़े आसानी से कैलकुलेट कर लोगे। लेकिन जब इस तरह की आती है, जैसे मान लीजिए सर्कल है, सर्कल के अंदर मुझे अगर bbs बनाना है तो मुझे बड़ी दिक्कत आएगी, मुझे इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर बनाना है bbs तो मुझे दिक्कत आएगी, क्योंकि यहाँ पे आप देखो नीचे डायमेंशंस अलग है, ऊपर डायमेंशंस अलग है, सो यहाँ पे काफ़ी दिक्कत आपको सामना करना पड़ेगा। सेम चीज़ रेक्टेंगल ट्रायंगल के केस में भी होती है। तो कई बार क्या होता है ना, इस तरह की फुटिंग्स जो है वो आपको देखने के लिए मिल जाती है। आपको ऐसे सर्कल फाउंडेशन मिल जाएगा, जैसे अगर वाटर टैंक वगैरह जो होते हैं उसमें जनरली जो है सर्कुलर फाउंडेशन होता है, जो ओवरहेड वाटर टैंक होते हैं। इस तरह की स्ट्रक्चर्स, ये वाली स्ट्रक्चर्स, ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर्स आपको पाइल कैप के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी। तो बेसिकली कई बार इंजीनियर्स को दिक्कत आती है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। ये ना बड़ा ही आसान होता है, आपको AutoCAD सॉफ्टवेयर को यूज करके बड़े आसानी से आप इसकी कैलकुलेशंस कर सकते हो। जैसे अभी क्या है, ये सर्कल है तो मुझे इसका bbs बनाना है, तो मैं यहाँ पे एज्यूम करके चल रहा हूँ कि हमारी जो स्पेसिंग है वो 200 सेंटर टू सेंटर है। सो देखो आपको सबसे पहले तो क्या करना है, आपको ना एक सेंटर पे एक लाइन आपको ड्रॉ कर लेनी है। सो ये मेरी सबसे फर्स्ट बार होगी जो हम प्लेस करेंगे। सो किसी भी सर्कल के अंदर जो सेंटर वाली जो बार होती है उसकी कैलकुलेशन बड़ी आसान होती है, क्योंकि जितना डायमीटर है दोनों साइड से कवर ब्लॉक माइनस कर दो, कवर माइनस कर दो, उसके बाद आपको लेंथ मिल जाएगी। अब इसके बाद में हम लोग इसके अंदर बार जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू करते हैं। ऑफसेट कमांड यूज करेंगे और मैंने आपको बताया कि 200 सेंटर टू सेंटर हमारी स्पेसिंग यहाँ पे रहने वाली है। सिंपल आपको कुछ नहीं करना है, बस इस तरीके से ऑफसेट कमांड को यूज करके बार को इस तरीके से प्लेस करते हुए चलना है बस, ठीक है। ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे करना है और ये आपकी यहाँ पे लास्ट बार होगी। तो इसके बाद फिर आप यहाँ पे नीचे की तरफ आओगे दिस, और ये आपको यहाँ पे इस तरीके से आपको जो है ना प्लेस करते हुए चलना है।
अभी इसमें आगे और कैसे करेंगे वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। क्लियर। सो यहाँ पे हमारी ये बार प्लेस हो गई। अब देखो यहाँ पे ना राइट साइड में कुछ निकल गई है, तो हम लोग ट्रिम कमांड को यूज करके इनको जो है यहाँ से हम लोग क्या कर लेते हैं, ट्रिम कर लेते हैं। ये आप बड़े आराम से इसको ट्रिम कर सकते हो, जिसको AutoCAD सॉफ्टवेयर आता है वो बड़े आराम से ये सारी चीज़ें जो है मैनेज कर सकता है। ठीक है, यहाँ से ये किया और यहाँ से ये, क्लियर। अब इसके बाद में फिर हम यहाँ पे आते हैं, तो मैं ये वाला जो हमारा पार्ट है इसको भी यहाँ से हटा देते हैं हम लोग, ये गया। ठीक है, अब यहाँ पे देखो मेरी जो बार है ना वो बेसिकली प्लेस हो चुकी है। अब आपको सिंपल क्या करना है, हर एक बार की लेंथ यहाँ पे मेजर करनी है और उसके बाद Excel सीट के अंदर जाके आपको उसको प्लेस कर देना। जैसे मेरी फर्स्ट जो मेरी बार थी वो I think आपका जो डायमीटर था वो ये वाली बार थी, तो यहाँ पे DLI enter करोगे और ये आपके देखो यहाँ पे 4000 आ रही है, क्योंकि मेरा ये क्या था, मैं एक बार डायमेंशन जो है छोटी कर लेता हूँ, मॉडिफाइड पे जाते हैं, ये मैं 200 यहाँ पे कर लेता हूँ, ओके पे क्लिक, क्लियर। तो यहाँ पे देखो फर्स्ट जो मेरी बार है उसकी लेंथ आई 4000। अभी हम लोगों ने पूरी कैलकुलेशन की है क्योंकि हम लोगों ने कवर माइनस नहीं किया, तो आप इसमें से कवर माइनस कर सकते हो और आपकी ड्राइंग के अंदर जो भी एल वगैरह है वो उसके अंदर ऐड कर सकते हो। इसके बाद देखो नेक्स्ट हमारी जो बार है उसकी कैलकुलेशन हम लोग करते हैं। ये वाली हमारी नेक्स्ट है, इसकी लेंथ देखो हमारी कितनी आई है 3.979। उसके बाद हमारी नेक्स्ट बार है, इसकी लेंथ भी हमारी 3.919। इसके बाद हमारी ये नेक्स्ट है, ये हर एक बार की कटिंग लेंथ आ रही है, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। अब इसके बाद ना आप इसमें से कवर ब्लॉक जो भी कवर है आपके स्ट्रक्चर के अंदर वो कवर इसमें से माइनस करके आप इसकी एग्जैक्ट लेंथ निकाल सकते हो। तो मैं आपको सिर्फ तरीका बता रहा हूँ, करना आप ही को पड़ेगा। देखो यहाँ पे आप देखो तो फर्स्ट सेम, अब जैसे नीचे की तरफ आओगे तो नीचे भी आपको सेम मिलेगी क्योंकि सेंटर के ऊपर जितनी बार है उनकी कटिंग लेंथ सेम रहेगी और सेंटर के नीचे है जितनी उतनी कटिंग लेंथ आपकी यहाँ पे रहने वाली है। अब जैसे Excel के अंदर आपको इसको कैसे लेके जाना है, तो यहाँ पे ये Excel हो गया। अब Excel के अंदर आपको यहाँ पे ये सीट बनानी है, आप अपने हिसाब से जो भी आपकी सीट है आप उसको बना सकते हो। उसके बाद में आपको यहाँ पे देखो सिंपल जो भी आपका डायमीटर है, तो मेरा डायमीटर सपोज करो यहाँ पे 12 mm में डायमीटर ले लेता हूँ। अब यहाँ पे नंबर ऑफ बार आती है, तो यहाँ पे एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो हर एक बार की जो कटिंग लेंथ है ना वो अलग है, क्लियर। सो यहाँ पे 4 मीटर की मेरी कितनी बार होगी, 4 मीटर की मेरी सिर्फ एक बार होगी। तो यहाँ पे Excel के अंदर आते हैं नंबर ऑफ बार के अंदर हमारा यहाँ पे 1 आएगा। उसके बाद शेप मेरी क्या रहेगी, स्ट्रेट रहेगी, या फिर अगर आपकी ड्राइंग के अंदर एल वगैरह तो आप एल दे सकते हो। उसके बाद आगे आपको यहाँ पे कुछ भी मत नहीं करना है और कटिंग लेंथ आपको क्या करनी है, जो हमारी कटिंग लेंथ आई है इक्वल टू करेंगे, राउंड करेंगे। कटिंग लेंथ मेरी कितनी थी, 4 मीटर, और मैं इसके अंदर से कवर माइनस कर रहा हूँ। आप यहाँ पे क्योंकि दोनों साइड से हमें कवर माइनस करना पड़ेगा, तो 50 mm में कवर लेके यहाँ पे चल रहा हूँ, 0.05 माइनस 0.05, 2 ब्रैकेट क्लोज एंटर करेंगे तो यहाँ पे देखो 3.9 मेरी कटिंग लेंथ आ गई। तो इस तरीके से आपको करना है। अब इसके बाद अगर आप नेक्स्ट जो मेरी बार है वो अगर देखोगे तो वो है 3.979। तो यहाँ पे अगेन फिर Excel के अंदर आओ, उसके बाद फिर यहाँ पे 12 mm डायमीटर, नंबर्स 1 रहेंगे।
अब यहाँ पे देखो नंबर 1 की जगह 2 हो जाएगा। 2 क्यों हो जाएगा? क्योंकि नीचे वाली जो बार है ना, ये वाली बार DLI enter, ये भी मेरी जो बार है ना ये सेम है आपका यहाँ पे, सॉरी ये वाली जो बार आएगी ये DLI enter, ये वाली जो बार है, ठीक है। ये यहाँ पे 4 मीटर थी, ये वाली 4 मीटर से नीचे भी सेम रहेगी, क्योंकि डायमीटर से ऊपर वाली भी सेम रहेगी और डायमीटर से नीचे वाली भी सेम रहेगी। तो यहाँ पे नंबर ऑफ बार आपकी हो जाएंगी 2। तो यहाँ पे आपको 2 प्लेस करना है। उसके बाद अगेन फिर यहाँ पे आना है और जो भी आपकी कटिंग लेंथ है इक्वल टू राउंड करेंगे, कितना था 3.797 minus 0.05 minus 0.05, 2 bracket close, enter करोगे तो यहाँ पे देखो 3.7 कटिंग लेंथ आ गई। इस तरीके से आपको करना है। सेम ऐसे आपको जो है जो हमारी इसकी क्रॉस बार है वो भी आपको ऐसे ही कर लेनी है। सबसे पहले ऐसे डायमीटर करना है और उसके बाद जो भी स्पेसिंग है उसको आपको एडजस्ट कर लेना है, उसको ऑफसेट कमांड को यूज करके। अब आते हैं इस वाले सेक्शन के अंदर। तो यहाँ पे देखो अगेन फिर से मैं 200 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग लेके चलता हूँ। तो ऑफसेट एंटर 200 यहाँ पे करेंगे, एंटर करेंगे। यहाँ पे देखो फर्स्ट ये इस तरीके से आपको जो है इसको प्लेस करते हुए चलना है। जो भी आपकी स्पेसिंग है 150 है, 200 है, 300 है, आप उसी तरीके से ऑफसेट कमांड को यहाँ पे यूज करते रहिए और आपकी जो बार है ना वो बेसिकली यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। जब भी कोई भी इरेगुलर स्ट्रक्चर्स होती है तो वहाँ पे एक चीज ध्यान देने वाली होती है कि हर एक बार की जो कटिंग लेंथ होती है वो डिफरेंट आती है। क्लियर। सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स के अंदर क्या होता है कि आपकी जितनी भी नंबर ऑफ बार होती है उनकी जो कटिंग लेंथ आती है वो सेम आती है। तो फिर अगेन मैं यहाँ पे TR double enter करके जो हमारा ये वाला पार्ट है इसको ट्रिम कर लेते हैं। इसको भी मैं ट्रिम कर देता हूँ, इसको भी ट्रिम कर देता हूँ। फिर अगेन this one ये भी यहाँ से ट्रिम कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो ये हर एक बार की जो कटिंग लेंथ है वो अलग रहेगी। फर्स्ट जो मेरी बार है उसकी कटिंग लेंथ 6000 है। इसके बाद यहाँ पे देखो जो नेक्स्ट मेरी बार आएगी, यहाँ पे जो मेरी नेक्स्ट बार है DLI enter, और यहाँ पे इसके देखो नेक्स्ट जो मेरी बार आएगी इसकी कटिंग लेंथ अलग है। इससे ऊपर वाले पे चलोगे इसकी कटिंग लेंथ आपकी अलग आएगी, इससे ऊपर चलोगे इसकी कटिंग लेंथ अलग आएगी, इससे ऊपर चलोगे इससे ऊपर अलग कटिंग लेंथ आएगी, इससे ऊपर चलोगे इससे अलग कटिंग लेंथ आएगी। क्योंकि यहाँ पे सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स नहीं है, इरेगुलर स्ट्रक्चर्स है, तो हर एक बार की जो कटिंग लेंथ आएगी वो यहाँ पे क्या आएगी, डिफरेंट आएगी, ठीक है। अब यहाँ से मैं इसको डिलीट करता हूँ। अब यहाँ पे आपको करना है बेसिकली क्या कि आपको ना मान लीजिए आपको जो हमारी क्रॉस बार है उसकी आपको यहाँ पे कटिंग लेंथ कैलकुलेट करनी है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे जो मेरी सेंटर बार है वो यहाँ पे सेंटर पे आप इसको प्लेस कर लीजिए, ठीक है। ये मेरी मेन बार रहेगी जिसकी सबसे ज़्यादा लेंथ रहेगी। उसके बाद ऑफसेट एंटर और यहाँ पे 200 टाइप करेंगे, एंटर करेंगे। यहाँ से अब इसको जो है हम लोग क्या करेंगे, प्लेस करते हुए चलेंगे। यहाँ से देखो ये भी 200, ऐसे 200 200 200 करोगे इस तरीके से 200, उसके बाद फिर 200 200 200, ठीक है। यहाँ पे आप देखो, ठीक है, सेम चीज़ आप इधर की साइड में भी करोगे, यहाँ से 200 200 200 200 200, आपका ये 200 हो गया, ये 200 हो गया, उसके बाद ये यहाँ पे 200, ये यहाँ पे 200, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ठीक है, और ये यहाँ पे, क्लियर। अब यहाँ से TR double enter करोगे, आगे इसी तरीके से आप यहाँ से भी ये जो बार है इनकी कटिंग लेंथ। अब यहाँ पे देखो जितनी भी मेरी जो बार है बेसिकली सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं, ये वाली जितनी भी मैं इन बार को सिलेक्ट कर रहा हूँ ये सारी सिमिलर कटिंग लेंथ की है, क्योंकि यहाँ तक हमारी जो स्ट्रक्चर थी वो स्ट्रेट थी। उसके बाद इनसे आगे जितनी भी हमारी जो बार है उनकी कटिंग लेंथ आपको डिफरेंट देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद देखो ये बार की कटिंग लेंथ अलग आएगी, इस बार की कटिंग लेंथ अलग आएगी, इसकी अलग, इसकी अलग, इसकी अलग और इसकी आपकी अलग और इस वाले की अलग। तो यहाँ पे आप देखो DLI enter अगर आप करोगे तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि ये मेरी बार जो है इसकी कटिंग लेंथ कितनी आई है, 6666, ठीक है। उसके बाद यहाँ से इसकी कटिंग लेंथ आई है 1.33, इसके बाद इसकी यहाँ से कटिंग लेंथ आई है 2 मीटर्स, उसके बाद इसकी कटिंग लेंथ आई है आपका 2.66 मीटर, इसके बाद इसकी कटिंग लेंथ आपकी कितनी आई है 3.33 मीटर, इसके बाद इसकी कटिंग लेंथ आई है आपके 4 मीटर, ठीक है, इस तरीके से। और इसके बाद ये वाली जो कटिंग लेंथ है ये आपकी आई है 4.66 मीटर। तो इस तरीके से आप देखो दोनों साइड की मेन और क्रॉस साइड की कटिंग लेंथ आपको यहाँ पे पता चल गई। सेम चीज आपको रेक्टेंगल के केस में भी आपको करना है। तो मैं इसको एक बार, ये हमारा रेक्टेंगल है, अब इसके अंदर भी मान लीजिए हमारा 200 सेंटर टू सेंटर के हिसाब से हमारी बार है। तो यहाँ पे आप देखो इस तरीके से आपको प्लेस करना है, ये आपको यहाँ पे इस तरीके से प्लेसमेंट आपको कर दिया आपने, इस तरीके से आप इसको प्लेसमेंट करते रहिए। और आपकी जो बार है यहाँ पे देखो, क्योंकि ट्रायंगल है, जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाओगे वैसे वैसे ही आपको यहाँ पे पता चलेगा कि हमारी जो बेसिकली कटिंग लेंथ है वो क्या होती जा रही है, यहाँ पे रिड्यूस होती जा रही है। जो हमारी कटिंग लेंथ है ना वो रिड्यूस होती जा रही है, ठीक है। ये ज़्यादातर स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आती है कि सर इस तरह की स्ट्रक्चर्स में हम जो है bbs कैसे बनाएं। और ध्यान रखना हर एक बार की कटिंग लेंथ अलग है, तो Excel के अंदर उतनी ही एंट्री होंगी आपका जितनी आपकी नंबर ऑफ बार, मतलब जितनी आपकी अलग अलग लेंथ की बार रहेंगी। ये हो गया यहाँ से और ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर मैं फर्स्ट जो हमारी बार है उसकी लेंथ अगर यहाँ पे देखूँ तो इसकी जो मेरी लेंथ है वो है 6.296। इससे ऊपर वाले की अगर आप देखोगे तो यहाँ पे घट जाएगी, कितनी है 6.066। इससे ऊपर की अगर आप देखोगे तो 5.835, इससे ऊपर वाले की देखोगे तो 5.46। ऐसे करते करते जो हमारी टॉप में सबसे लास्ट में जो बार आएगी उसकी कटिंग लेंथ अगर आप देखोगे तो आपकी 0.29 मीटर यहाँ पे आने वाली है। अब ऐसे आपको अगर इसकी वर्टिकल जो बार है उसकी कटिंग लेंथ अगर आपको कैलकुलेट करनी है उसके लिए भी बड़ा ही सिंपल सा आसान सा तरीका है। आपको सबसे पहले क्या करना है, एल एंटर, यहाँ से आपको एक बिल्कुल परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ कर लेना नीचे की तरफ, ठीक है। अब बस अब आपको सिंपल जो है स्पेसिंग ऑफसेट एंटर 200 जो हमारी सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग है, आपको इस तरीके से इसको डिवाइड करते हुए चलना है, ठीक है। तो बेसिकली जो हमारी सेंटर वाली जो है उसकी सबसे ज़्यादा कटिंग लेंथ रहेगी और बाकी सबकी जो कटिंग लेंथ है वो क्या होती रहेगी, रिड्यूस होती रहेगी। आपको ये दोनों साइड करना है, राइट साइड भी करना है और यहाँ पे आपको जो है ये लेफ्ट साइड भी करना है, ठीक है। और ये तभी पॉसिबल है जब आपको AutoCAD सॉफ्टवेयर आता हो। AutoCAD सॉफ्टवेयर अगर नहीं आता है तो आप हमारी mobile application solitude education download कर सकते हो, उस पर आपको AutoCAD का कोर्स जो है मिल जाएगा। 700 प्राइस है और काफ़ी डिटेल में कोर्स कराया गया, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा अदरवाइज आप हमारी यूट्यूब चैनल पे भी विजिट करके काफ़ी सारी ट्यूटोरियल AutoCAD सॉफ्टवेयर के डले हुए हैं, आप उनको भी देख सकते हो, ठीक है। ये हो गया। बाकी जो एक्स्ट्रा है आप उनको यहाँ पे इस तरीके से क्या कर दीजिए, ट्रिम कर दीजिए। ये अब देखो यहाँ पे जो मेरी फर्स्ट जो बार है ये वाली, इसकी कटिंग लेंथ सबसे ज़्यादा पाएगी। TL DLI enter अगर आप करोगे तो यहाँ पे देखो इसकी कटिंग लेंथ आपकी कितनी है, 5.45 मीटर, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट जो हमारी बार है उसकी कटिंग लेंथ अलग है, 5.1 है। इससे नेक्स्ट की आपकी 4.76 है, इससे अलग की आपकी 4.4, इसकी 4.067 है, ठीक है। इसकी अलग 3.7 है। तो यहाँ पे देखो अलग अलग बार की जो अलग कटिंग लेंथ है वो आपकी अलग अलग है, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हो। और जैसे ये आपका रेक्टेंगुलर सेक्शन है तो इसकी तो आप बड़े आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। फिर भी अगर आपको करनी है, इसमें भी अगर आपको AutoCAD यूज़ करना है तो सेम आप ऑफसेट एंटर, जैसे यहाँ पे 300 में ले लेता हूँ, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। इसमें आप देखो जितनी भी मेरी बार है सबकी जो कटिंग लेंथ है वो सेम आएगी, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो सेक्शन है वो क्या है, आपका यूनिफॉर्म सेक्शन है। इस तरीके से आपको इसकी प्लेसमेंट करनी है, ठीक है। आपकी ड्राइंग को सबसे पहले आपको ओपन करना है, उसके अंदर क्या स्पेसिंग दी हुई है वो स्पेसिंग आपको फॉलो करनी है। उसके बाद में फिर आपकी कवरिंग क्या दी है वो कवरिंग आपको माइनस करनी है फाइनल कटिंग लेंथ में, और अगर कोई एल दिया है उसके अंदर तो वो एल वगैरह आपको उसके अंदर ऐड करना है, तभी आपकी फाइनल कटिंग लेंथ आएगी। ऐसे नहीं कि AutoCAD के अंदर जो डायमेंशन आई है वो डायरेक्ट आप पुट कर दोगे और वही सेम आपको मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप जो है ये किसी भी इरेगुलर सेक्शन की कटिंग लेंथ जो है वो बड़े ही आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो AutoCAD सॉफ्टवेयर को यूज करके। और ये ओरिजिनल तरीका है, कंस्ट्रक्शन साइट पे भी ऐसे ही होता है। और ये ऐसे हवाबाजी में मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, हमेशा ये फॉर्मूला यूज़ किया जाता है, AutoCAD सॉफ्टवेयर की हेल्प ली जाती है इस तरह की बार की कटिंग लेंथ कैलकुलेट करने के लिए। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना, कोशिश करूंगा उसमें कमेंट में रिप्लाई करने की, या फिर अगर वीडियो बनाने की जरूरत पड़ी तो एक अलग से वीडियो भी उसके लिए आपको मिल जाएगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक bye, tata, thank you. Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।